जमो कश्मीर में आज दूसरे चरण के लिए वोट डाले जा रही है 26 सीटों पर मतदान हो रहा है मैं आपको तस्वीरे दिखाऊंगी जो 26 विधानसबा सीटे हैं जिन में जमो और कश्मीर दोनों रीजिन्स की ये सीटों का पूरा गुणा भाग जो है वो आपके सामने है नमस्कार मैं आपकी सत्यसिंदूजा हर वीशे में हर क्षेत्र में भारत विश्वगुरू है सिंद्चिकित्सा पंदती विश्व के लिए भारत का अदूद वरदान गई इस तरीके से श्वीनगर, गांदरबल और बढ़गाम ये तीन जिले जो हैं वो कश्मीर रीजिन में आता है श्वीनगर की आठ सीटे है गांदरबल की दो बढ़गाम की पांच विधान सबसीटे जहां वोट डाले जा रहे हैं वही जमूरीजिन के अगर बात की जाए तो रियासी राज़ूरी पुंच में आज वोट डाले जा रही है मतदाताओं की कतार देखने के लिए मिल रही है आज सुभा से ही और जिस तरीके से जमू कश्मीर बे पहले चरण की वोटिंग के दौरा जो मतप्रतिशत है वो खासा उत्सा बढ़ाने वाला रहा था 60% से जादा मतदान हुआ था दूसरे चरण की वोटिंग में भी जो तस्पीरे मिल रही है कही न कही उससे यही सकारात्मक संदेश मिलता हुआ कि इस बार मतदान रिकॉर्ड तोड होगा जो आंकड़ा शाम तक सामने आएगा फिलाल कट्रा से लेकर बढ़गाम से लेकर आप देख रहे हैं बलहमा और रियासी की ये तस्पीरे आपके सामने जहां मतदाता पहुँच रहे हैं वोटर्स अपने मतधिकार का प्रयोग कर रहे हैं अपने-अपने मुद्धे हैं सब के मन में और फिलाल कट्रा में जहां मातव वैश्णोदेवी जो परिसीमन के बाद नई सीट बनी है वहाँ पहली बार वोटिंग हो रही है मतदाताओं में जो उत्सा है उसे जानने के लिए सीध है आपको लेकर चलते हैं अंकित गुप्ता के पास अंकित परिसीमन के बाद पहली बार मातव एश्टो देवी सीध जो है वो अस्तित में आई है और खासतोर से इस सीध पर जो मतदाता पहुँच रहा है उसकी मन की बाद दर्शकों तक पहुचाएए बिल्कुल रुमाना और काफी महतपोर है क्योंकि दस सालबा सीध पर चुनाव हो रहा है इस वक्त मैं जिस पोलिंग बूद पर हूँ सबसे पहले मतड़ान किया है उनसे यहां पर प्लांटेशन कर वाए गया है यहां पर एक शक्स आपने महतपोर क्यों राकेश कुमार है परलिंपिक्स में जे इन्होंने तीरंदाजी में ब्लॉंस जीता था और आप तो ब्रैंड मेंस्टर्वी हैं क्या संदेश देंगे लोगों को यहीं संदेश देंगा कि अपना मद्दान करें और एक अच्छी सरकार जम्मो किस्मीर में लाए ताके जो भी डिवल्मेंट जैसे स्मार्ट सिटी है वो हमारे जम्मो किस्मीर में और मैट्रोस बगारा जो बढ़ चड़के यहां पर टूरिस्ट आए और सब कुछ अच्छा रहे तो आपको लग रहा है कि पिछले 10 सालों बाद चुनाम अपने आप में काफी महत्पूर है और आप तो अभी देश की शान लेते हैं तो लोग यहीं समझते हैं कि जम्मो किस्मीर मतलब आतंगवार तो यह जो एक सोच है लोगों की बदलने चाहिए एक अच्छी सरकार आएगी तो यह सोच जरूर बदलेगी देश की शान बढ़ाने वाले राकेश कुमार तो यहां पर है ही पैर अलिम्पिक्स जो अभी हुआ था उसमें ब्रॉंज मेडल जीते हैं लेकिन राकेश कुमार ऐसे यहां पर इस वक्ज है बहुत सारे लोग जो बड़ी संख्या में घरों से निकले हुए हैं फिर उसमें जया बताएंगे कुछ नहीं बताएंगे चली कोई बात नहीं है देखिए महतपूर क्या है महतपूर यह है कि घरों से निकले हुए हैं हाला कि सुमार ंइपर लोग अपनी बात रकU दर इशू किया है वोट अधी नहीं होसे नगने क्या सुच कर गरेंगेBl gold sekarang want already er Double यहां पर वोट करने आये हो क्या सोच रहो दस साल बाद चुनाव हो रहा है कि बहुत सालों से चुनाव नहीं हो रहा था तो आप जय माता दी और पीशे त्रिकूट परवत यह बताई क्या इशू है कोई इशू नहीं है डिब्लोमेंट अच्छी हो रही है अच्छी सरकार आनी चाहिए यहां पर जिसमें डिब्लोमेंट होना चाहिए यहां पर दिलिमिटेशन के बाद में सीट का नाम रख दिया लगता है यह बीडिया आप लोगों के लिए कुछ अच्छा है क्यों बहुत अच्छा है तो रोमाना निश्य तोर पर फिर चाहिए वो पुरुष मत्दाता हो यार महिला मत्दाता है हर कोई कतारों में लगा हुआ है अपनी बारी का इंतिजार कर रहा है और निश्य तोर ले पर कुछ कहे या ना कहे लेकिन कहीं न कहीं मौजूदगी पॉलिंग बूत पर मत्दाताओं की ये दिखाती है कि उनके मन में अपने मुद्दे हैं जिसको लेकर वोट डालने के लिए पहुँचे हुए हैं और चेहरों की जो मुसकान है वो भी अपने आपे बहुत कु बूत बूत पर वोट के ना काफी जादा है कुछ ऐसे बूत पर ये जहाँ पर दो पेंड़ाएं यह प्यो ंपने के लिए जो वीइपी बूत पर मुद्दम इसे सणख्या जो यहाँ पर्धाय निचान हरे हैं यहाँ कि यहां से ही जो बढ़ादाओं की यह जो वीआईप खोड़ी देर पहले अपना वोट डाल के गए हैं जो यहां से श्रीनगर के जो सांसद हैं आगा रूहला महदी अगले आदे गंटे में इसी बूत में वो आकर अपने वोट का प्रेयोग करेंगे लेकिन कुल मिला के देखें तो यहां पे अभी भी जो वोटर्स की संख्या है वो खासी कम हैं जो अभी तक वोट पहले एक गेड़ गंटे में हो चुके हैं उसमें वोटिंग का प्रिश्चर काफी कम है लेकिन उम्मीद यही की जा रही है कि जैसे जैसे दिन बढ़ेगा मदाता बड़ी संख्या में वोट डालने के लिए आएगा आप देख सके मैं कै ले भी हो जाता है क्योंकि ये भूट इम्पोर्टन इसलिए है कि आपसे थोड़ी देर पहले आगा मुंतजिर से हमने बात की तो उन्होंने बड़ा दावा कर दिया कि इस सीट पर जो चुनाव है वो लोकल बना विजिटर के बीच है यानि उमर अब्दुला को उन्होंने विजिटर का नाम दिया बाहरी बता कर यहां पे लोगों के समर्थन की बात की और कहा कि पीडीपी ये सीट जीर जाएगी यानि अगर अगर मुंतजिर की बात करें तो उनका दावा है कि उमर अब्दुला बढ़ गाम से हार रहे हैं चुनाव जो की सेफ सीट वाला कॉंसे अबी फिलहाल थोड़ा सा कम है लेकिन मैं देख रहा हूँ कि जो लोग हैं वो आना शुरू हो गए हैं मैं कैमरामेन से एक बार फिर कहूंगा कि वो दिखा दे कि किस तरीके से गेट खोले जा रहे हैं और मदाताओं की जो संक्या है वो यहां पे दीरे दीरे बढ़नी अगर रूह लाएंगे उनके साथ उनके समर्थक भी बड़ी संख्या में यहां पर वोट डालने के लिए आएंगे लिकिन बढ़ गाम में भी उमर उब्दला के लिए जो मुकाबला है वो गड़ा होता हुआ दिख रहा है रोमाना रहे मेरे साथ में लोटूंगे आपके प अगर सकता हुआ उनके सकता है इनके साथ जाज़ा के लिए रहा हुआ है पहता हुआ।